सभी छात्रों को मेरा नमस्कार। आज हम ग्रोइंग अप जहाँ तक पिछला पढ़ा उससे आगे पढ़ेंगे। One two three four forty three page, सबसे निचला पैराग्राफ शुरू से। Jenny had got up and wandered away among the trees. अब जेनी खड़ी होती है और पेड़ों के बीच में जाकर घूमने लगती है। Her legs too were bare and dirty. वह नंगे पाँव थी, पाँव गंदे थे क्योंकि वो रेत में लेटी हुई थी। Her dress had a large green stain at the side. She had been in the pond. और उसकी ड्रेस पर एक साइड में नीले रंग का धब्बा था क्योंकि वो इतने देर तक पॉन्ड में भी रही थी। और तालाब के अंदर आपको पता है कि पानी के ऊपर लील जम जाती है, उस लील की वजह से उसके जो कपड़े हैं उसके ऊपर नीला धब्बा लग जाता है। Now Cat allowed herself to collapse slowly out of the swing. दूसरी तरफ कैट जो झूले में झूल रही होती है वो झूले से धीरे से नीचे सरक जाती है। And lay on her back with her hair tousled in the dirt. और ज़मीन पर लेट जाती है, बाल बिखरे हुए हैं। एंड आर्म्स थ्रोन अपार्ट, और हाथ दोनों खुले ज़मीन पर बिखरे हुए हैं। Her small dirty hands with black nails, हाथों के नाखून काले हैं क्योंकि उनके अंदर रेत घुसी हुई है। Turn palm upward to the sky, और हथेलियां आकाश की तरफ जो है है। हर कॉकर बिच, तभी उसकी एक छोटी कुतिया स्नॉर्ट, जिसका नाम क्या है Snort, S N O R T, came loping and sniffing. वो आई कूदते कूदते, जमीन को सूंघते सूंघते। अटर्ड वन शॉर्ट बार्क, थोड़ा सा उसने भौंका। And rooted at her mistress legs, और अपनी मालकिन के पाँव के नीचे आ गई। Cat raised one foot, Cat ने उसका एक पाँव ऊपर उठाया। एंड टिकल्ड हर स्टमक, और उसके पेट में गुदगुदी की। Then rolled over and buried her face in her arms, और फिर ज़मीन पर गोल गोल घूमने लगी। छोटे बच्चे कैसे घास के ऊपर घूमते हैं, ज्यों घूमने लगी और अपना जो मुंह है वो उसका जो सॉरी जो बिल्ली का जो मुंह है उसको अपनी भुजाओं के अंदर डाल दिया। When Snort try to push her nose under Cat's thigh, फिर जो जो ये जो बिच होती है, कुतिया होती है, वो क्या करती है, कैट की थाई पर जोर देती है पाँव पर और उसको गोल गोल घुमाने की कोशिश करती है। As if to turn her over. She made a half kick and murmured, go away Snort. तभी कैट को गुस्सा आ जाता है, वो उसको लात मारती है और कहती है गो अवे, यहाँ से चले जाओ स्नॉट। स्नॉट क्या है, किसका नाम है? Name of a bitch. Bitch is a female dog. Stop it Snort.
Jenny echoed in the same meditative tone. तभी जेनी दूर से बोलती है, स्नॉर्ट रुक जाओ। The sisters adored each other. दोनों बहनें एक दूसरे से बहुत प्यार करती है, अडोर यानी लव करना। And one always came to the other's help. और जब एक सिस्टर समझ प्रॉब्लम में होती तो दूसरी उसकी मदद के लिए आगे आ जाती थी। But Snort only stopped moment to gaze at Jenny. Gaze यानी घूरना, लेकिन स्नॉर्ट केवल कुछ समय के लिए रुकी, जेनी की तरफ घूर कर देखा। Then tugged at Cat's dress. फिर वापस से कैट की ड्रेस को स्नॉर्ट खींचने लगती है। Cat made another more energetic kick and said, oh go do go away Snort. Cat ने फिर जोर से लात मारी बिच को, बिच का नाम स्नॉर्ट है, और उससे क्या कहा, ओ do go away, दूर तो जाओ स्नॉर्ट, मुझसे दूर चले जाओ। Jenny stopped in her languid stroll. Jenny रुकती है, snatched bamboo from the border, और एक बम्बू पड़ा होता है वो लेती है, and hurled it at Snort like a spear. और भाला कैसे फेंकते उस भाले की तरह उसने बम्बू को उस कुतिया की तरफ फेंका। The bitch startled, बिच जो स्टार्टल यानी सरप्राइज, हक्का बक्का रह जाना, कुतिया हक्की बक्की रह गई। अटर्ड लाउड अनसर्टेन बार्क, धीरे से भौंकी जैसे किसी को चोट लगती है तो कुतिया कैसे भौंकता है। And approached wagging her behind so vigorously that she curled her body sideways at each wag. और कुतिया चल दौड़ने लगी और पीछे का जो आधा शरीर है वो हिलाने लगी। डॉगी चलता है ना, पीछे का शरीर लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट चलता है। She was not sure of this was a new game. उस बिच को ये नहीं पता था कि मेरे साथ क्या हो रहा है, ये जेनी मेरे साथ कोई गेम खेल रही है क्या, जो मेरे ऊपर भाला फेंका, यानी कि भाला यानी जो बम्बू फेंका भाले की तरह। और if she had committed some grim crime. Jenny gave yell, yell यानी चिल्लाना, यहाँ चिल्लाहट, जेनी जोर से चिल्लाई, एंड रश्ड एट हर, और उस कुतिया की तरफ दौड़ी, मतलब अटैक करने के लिए। शी फ्लेड येल्पिंग, वो चिल्लाते हुए दौड़ी। At one cat jumped up, तभी कैट कूदती है। सीज्ड अनदर बम्बू, कैट भी एक बांस का टुकड़ा होता है वो लेती है, एंड थ्रू इट, और वो फेंकती है, शाउटिंग टाइगर टाइगर, और जोर से क्या कहती है, टाइगर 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 किसके लिए, उस कुतिया के लिए वर्ड यूज करती है कि अगर बचना है तो भाग जाओ, और वो बम्बू दोनों बहनें उस कुतिया के पीछे पड़ जाती है, उसको बम्बू से मारने की कोशिश करती है। The two children dashed after the bitch, दोनों बिचिया के पीछे भागते हैं, उस पर अटैक करते हैं, लाफिंग हंसते हैं, बम्पिंग टुगेदर कूदते हैं, एक दूसरे से टकराते हैं, फॉलिंग ओवर ईच अदर एक दूसरे के ऊपर गिर जाते हैं, snatching up anything they could find to throw at the fugitive, और जो भी ज़मीन पर उनके हाथ में आता है, चाहे पत्थर हो चाहे कंकर हो, वो हाथ से लेकर उस कुतिया की तरफ फेंकने लगते हैं। डेड डैफोडिल्स, डैफोडिल्स के जो फूल है, जो उसके डंडे हैं, वो भी वो उनकी तरफ फेंक रहे हैं। बिट्स ऑफ फ्लावर पॉट्स, गमले के छोटे छोटे टुकड़े हैं वो फेंक रहे हैं। लम्स ऑफ अर्थ, और मिट्टी के जो ढेले होते हैं वो उनकी तरफ फेंक रहे हैं। सॉर्ट स्नॉर्ट हॉरिफाइड, और बेचारी कुतिया जिसका नाम स्नॉर्ट है वो डर जाती है। Overwhelmed dodged to and fro, और उनके प्रहार से बचने के लिए कभी उधर झुकती है कभी उधर झुकती है। बार्क्ड हिस्टेरिकली, कभी पागलों की तरह भौंकती है। Crazily wagged her tail in desperate submission, कभी अपनी पूंछ हिलाती है। Finally put it between her legs, और अंत में वो अपनी पूंछ को दोनों टांगों के बीच में दबाकर crept whining between a broken shed and the wall, और एक जगह पर जाकर छुप जाती है, जो जगह एक छायादार जगह और एक दीवार के बीच में स्थित है। Robert was shocked. He was fond of the sentimental funny Snort. Robert को बड़ा शौक लगा कि मेरी दोनों बेटियाँ इस स्नॉर्ट पर अटैक क्यों कर रही है, क्योंकि रॉबर्ट स्नॉर्ट को, बिचिया को बहुत लव करता था। And he saw her acute misery, और उसके दुख पर उसको दया आई। He called to the children, उसने बच्चों को बुलाया। Urgently, he Jenny don't do that, Jenny ऐसा मत करो, बिच को मत मारो। Don't do cat, cat इस बिच, बिच को मत मारो। She is frightened, you might put her eye out, वो कुत्तिया डरी हुई है, तुम उसकी आँखें निकाल लोगी, ऐसा क्यों कर रही हो, ये छोटा पालतू जानवर है, इसको मत मारो। ही स्टॉप स्टॉप, रुको बच्चियों रुको, उसको मत मारो। This last cry expressed real indignation. Last में उसको बड़ा गुस्सा आ रहा था, उसकी बेटियाँ उसका कहना नहीं मान रही थी, वो बार बार कुतिया को मार रही थी। Jenny had got hold of rake, Jenny ने एक रैक लिया, रैक होता है ना जो चारा वगैरह उठाने के काम आता है, एक छोटा सा उपकरण, एक उपकरण होता है, ऊपर लंबा डंडा होता है, नीचे कांटेदार टाइप होते हैं। तो उसने एक रैक उठाया and was trying to hook Snort by collar. Snort के गर्दन में एक पट्टा पहना हुआ था, उस पट्टे के अंदर वो उसने उपकरण अटकाया और उसको खींचने लगती है। Robert began to struggle out of his chair. Robert अपनी कुर्सी से उठने की कोशिश करता है ताकि वो बिच को बचा सके। बट सडनली, तभी अचानक कैट टर्न राउंड, कैट मुड़ती है, aimed pea stick at him. एक जो मटर का जो पौधे का जो डंडी होती है वो कैट उठाती है और अपने पिता की तरफ फेंकती है। And shouted at the top of her voice, और जोर से चिल्लाती है। येल्ड पेल फेस, येल्ड यानी बचो, पेल फेस सफेद चेहरे वाले, किसको कह रही है? अपने पिता को, बचो, मुझसे बचना है तो संभल जाओ। Jenny at once turn and cried, तभी जेनी भी मुड़ती है और जोर से चिल्लाती, यस हाँ, you pale face, pale face जिसके चेहरे बूढ़ा होता है तो व्यक्ति के शरीर में खून कम होता है, वाइट वाइट स्किन होती है। येल्ड, जेनी भी कहती है मुझसे बचो। She burst into a shout of laughter, और वो जोर जोर से हंसने लगती है। And could not speak but rushed at the man with the rake carried like a lance. Lance यानी भाला, और जो रैक होता है वो एक लंबा डंडा होता है, जैसे भाला कैसा होता, भाला कैसा होता है उस भाले की तरह उसका यूज कर रही है और वो लेकर अपने पिता की तरफ फेंक रही है। तो देखिए दोनों बच्चों का व्यवहार कैसे बदल गया। वो अपने पिता के ऊपर अटैक कर रही, पहले कुतिया पे अटैक किया, अपने अब अपने पिता पर अटैक कर रही है। The two girls staggering with laughter, दोनों बच्चियाँ जोर जोर से हंस रही है। Threw themselves upon their father, और दोनों अपने पिता के ऊपर गिर जाती है। Pale face, pale face Robbie, और अपने पिता को क्या कहते हैं, रॉबर्ट नाम है लेकिन क्या कहते हैं, रॉबी किल हिम, मारो इसको। अपने पिता के लिए शब्द यूज करते हैं, मारो इसको। स्काल्प हिम, इसकी खाल उधेड़ लो। टॉर्चर हिम, इसको तकलीफ दो, मारो। They tore at the man, और उसके ऊपर अटैक कर देते हैं। He was frightened, उसका पिता डर जाता है। It seemed to him that the children usually so gentle, so affectionate, had gone completely mad, vindictive. उसके पिता को ऐसा लगता है उसकी बेटियाँ जो इतनी सभ्य होती हैं रोज, आज इतनी हिंसक कैसे हो गई, पागलों की तरह व्यवहार कैसे कर रही है। They were hurting him, वो उसको चोट पहुँचा रही है। He did not know how to defend him, और उसके पिता को, रॉबर्ट को समझ नहीं आ रहा कि अपने आप को कैसे बचाऊं विदाउट हर्टिंग देम, क्योंकि उसे अपने खुद को भी बचाना है और अपनी बेटियों को भी बिना बेटियों को भी कोई चोट पहुंचानी नहीं है। बेटियों को बिना चोट पहुंचाए हुए वो अपने आप को कैसे बचाए ये सोच रहा था। Without breaking their skinny bones, क्योंकि अगर बेटियों को जोर से धक्का दे दिया तो बेचारों की जो पतली पतली हड्डियाँ हैं वो टूट जाएगी है। Which seemed as fragile as birds legs, और उन बच्चियों की हड्डियाँ ऐसी इतनी मुलायम थी, नाजुक थी, जैसे कि पक्षी की टांगे कैसे होती है उस तरह से। He dare not even push too hard against the thin rib, rib यानी पसलियाँ, which seemed to bend, bend यानी झुकना, अंडर his hand. उसने अपनी बेटियों की पसलियों पे भी जोर नहीं दिया, नहीं तो वो टूट जाएगी। Snort suddenly recovering confidence rushed barking from cover and seized this new victim, victim यानी शिकार, by the sleeve, grunting tugging. तभी जो स्नॉट होती है वो देखती है कि दोनों लड़कियाँ अब उसको तो, उसको तो छोड़ दिया स्नॉट को, और किस पे अटैक करने लगती है, उसके पिता पर। तो स्नॉट भी मौके का फायदा उठाकर बेचारे रॉबर्ट पर अटैक करने के लिए रवाना हो जाती है। तो देखिए, जिस स्नॉट को बचाने के लिए रॉबर्ट जा रहा था तो स्नॉट तो बच गई, दोनों बेटियाँ उसके ऊपर अटैक करने लगती है और स्नॉट भी मौके का फ़ायदा उठाकर रॉबर्ट के ऊपर ही अटैक करने के लिए रवाना हो जाती है। तो स्टूडेंट, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। If you feel any kind of problem you may contact me और you may call me. तो आज तक, अभी तक हमने ये पढ़ा कि उनके बच्चियों के व्यवहार में कैसे परिवर्तन आया और उसने शुरू में जब रॉबर्ट घर आया तो कैसे व्यवहार किया, फिर कुतिया के साथ कैसे व्यवहार किया और अपने पिता के साथ क्या व्यवहार किया। क्या इन बच्चियों का अंत तक ऐसा ही व्यवहार रहेगा या फिर पार्ट के टाइटल के अनुसार वो ग्रो अप होगी, वो मैच्योर होगी? ये पढ़ने के लिए अगले चैप्टर का इंतज़ार करें। Thank you very much.